मुरादाबाद जिनपत के कुनर की थाना इलाखे के आगरा नेशनल हाईवे पर एभीजन सड़क हास्ते में लगबग एक दर्जन से अधिक लोग गम भी रोप से घायल हो गए जबके एक बच्चे की मौत हो गए मंगलबार दोपहर के समय रोडवेज बस ने छोटा हाथी के पीछे से टक्कर मार दी घटना के बाद चीख पुकार मज़ गई मौके पर स्थानी लोगों से घटना की सूचना संबन दिथाने को दी गई घटना इसतल पहुची पुलिस और स्थानी लोगों ने रायल को जिलस पहुचाया जबकि मिरतक कश्या वो कबजे में लेकर मोर्च्री में रखवा दिया प्रत्यक्ष दर्शियों के मताबिक छोटे हाथी में लगबग 17 सवारियां भरी हुई थी कुदर की ठाना इलाके के आगरा नेशनल हाइवे पर तेज रफतार बस ने ओवर्टेक करते समय पीछे से टक्रमा दी और यह हासा हो गया सभी घायल बरेली के रहने वाले बताए जा रहे हैं और गाज्याबाद किसी काम से गय थे किया लादा आपका प्रिंपल कस हो आज सब्सक्राइब कि पीछे से कितने लोग तेश में जा रहे थे आप हम दो गाजी अबाज यह अभी जो मेरे पास है अभी तक मेरे पास में साथ आठ लोग आ चुके हैं जो एक्सिडेंटल में जिसमें एक बच्चा जो है 15 साल उपर जिसकी नाम अनुज है और सनोफ पूरनल जो की सिरोली बरेली करहने वाला है यह रोट डेट आया है इस मिर्त हो चुकी है साथ में इसके दादा आये है होरीलाल और सनोफ के दारी कै है उसके बता रहे हैं कि यह कोई मैजिक में थे और मैजिक जो है वाल फर्लट गया टेजगती से था उसको उता रहा नीचे तो फिर मैजिक पलड गया और उस बच्चे के उपर मैजिक का कोई रॉड बगारा लगी और सारे उसके उपर किंए तो गहीं है